दोस्तों, Mobile Technical Guru में आपका फिर से बहुत बहुत स्वागत है। इस Video में हम बात करने वाले हैं कि सिम को बंद करने के बाद आप अपने Mobile Phone में इन्टरनेट कैसे चलाएंगे। दोस्तों, ना तो आपको हम वाईफाई ऑन करेंगे और ना ही हम आपको किसी भी Mobile से ब्लूटूथ को कनेक्ट करेंगे। दोस्तों, इस Video में हम आपको इन्टरनेट को बिना डाटा ऑन किए फ्लाइट मोड में हम आपको इन्टरनेट चला करके दिखाएंगे, वो भी लाइव प्रूफ। दोस्तों, बहुत ही कमाल का ये Video है, इस Video को आप पूरा देखिएगा। दोस्तों, यहाँ पे हम आपको कुछ ट्रिक दिखा देना चाहते हैं, आप देख सकते हैं ये मेरे Mobile Phone का ये यूट्यूब है और यहाँ पे हम आपको कोई सा भी Video यहाँ पे हम आपको प्ले करके दिखा देते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये मेरे Mobile Phone में you YouTube जो है कि प्ले हो रहा है, ठीक है।
Mobile Technical Guru में आपका फिर से बहुत बहुत
अब यहाँ पे हम कोई सा भी Video चाहें तो यहाँ प्ले करके देख सकते हैं, ठीक है। और आप हमारे Mobile Phone के स्क्रीन पे यहाँ पे आप ऊपर देख सकते हैं कि यहाँ पे जो इन्टरनेट डेटा ये भी बंद है और जो सिम कनेक्शन है ये भी बंद है।
की फूली हुई बैटरी को आप।
ना तो यहाँ पे टावर दिखाता है और ना ही यहाँ पे कोई नेटवर्क दिखाता है, ठीक है। यहाँ पे ये मेरा जो Mobile Phone है ये फ़्लाइट मोड में है, लेकिन यदि हम चाहें तो इस फ़ोन से आपको किसी को, किसी के भी नंबर पे इस डिवाइस से हम कॉल कर सकते हैं। दोस्तों, कॉल भी जाएगा, इन्टरनेट भी चलेगा। दोस्तों, ये कैसे हुआ, इसके लिए इस Video को बिना स्किप्ट किए लास्ट तक देखना होगा। Video को शुरू करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि इस Video को आप लाइक कर दें और इस Video को सभी लोगों के पास शेयर कर दें। चैनल पे पहली बार आए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर लें और सब्सक्राइब के बगल में जो घंटी का आइकान देख रहे हैं इस पर भी क्लिक करके यहाँ पे आल वाले बटन पे दबा दें और यहाँ पे कमेंट बॉक्स में आकर के flight mode super video type कर दें। दोस्तों, इतना आपको काम कर देना है। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है pradeepmauryak। अब दोस्तों, सबसे पहले आपको क्या करना है, यहाँ पे हम आपको दिखा देते हैं मेरे Mobile Phone में अब सब कुछ चालू कर दिए हैं, ठीक है। यहाँ पे मेरे Mobile Phone में टावर भी है, Mobile नेटवर्क डाटा भी ऑन है और यहाँ पे फ्लाइट मोड जो है कि बंद है, ठीक है। अब यहाँ पे हम आपको सब कुछ बंद करके आपको दिखाएंगे, ठीक है। यहाँ पे हम डायरेक्ट फ्लाइट मोड पे ही क्लिक कर देते हैं। अब यहाँ पे देख सकते हैं ना तो मेरे Mobile Phone में डाटा ऑन है और ना ही मेरे Mobile Phone में कोई टावर शो कर रहा है, ठीक है। यहाँ पे फ्लाइट मोड में मेरा Mobile Phone हो चुका है। अब यहाँ पे आपको क्या करना है, ठीक है, यहाँ पे देख सकते हैं अब ये हमारे Mobile Phone में यूट्यूब नहीं चलेगा, ठीक है। यदि यूट्यूब को चलाना चाहेंगे तो यहाँ पे नहीं चलेगा। अब दोस्तों यहाँ पे आपको कुछ सेटिंग करना है, ठीक है। बहुत ही कमाल का सेटिंग है। इसके लिए आप अपने Mobile Phone की सेटिंग को ओपन कर लीजिएगा। सेटिंग को ओपन करने के बाद सबसे ऊपर एक ऑप्शन मिलेगा अबाउट फ़ोन का। सभी Mobile Phone में ये अबाउट फ़ोन का ऑप्शन होता है, ठीक है। अपने हिसाब से ढूंढ लीजिएगा, इस पर क्लिक करिएगा। क्लिक करने के बाद यहाँ पे सबसे नीचे आइएगा, ठीक है।
यहाँ पे नीचे आइएगा तो यहाँ पे आप देखेंगे इंटरनल स्टोरेज का एक ऑप्शन मिलेगा, इस पर आप चार पांच बार टच करिएगा, ठीक है। ऐसे चार पांच बार जब टच करेंगे तो यहाँ पे एक फ़ोन इन्फॉर्मेशन का आपको एक ऑप्शन ओपन होगा, एक पेज आपके सामने ओपन होगा। यहाँ पे फ़ोन इन्फॉर्मेशन वन पे आपको क्लिक करना है, ठीक है। जैसे वन पे आप क्लिक करेंगे, ठीक है, यहाँ पे आप नीचे आएंगे, ठीक है। नीचे आने के बाद यहाँ पे Mobile रेडियो पावर का एक आपको बटन दिखाई देगा, जो यहाँ पे ऑफ आपको दिखाई देगा, ठीक है। इसे आपको क्या करना है, ऑन कर देना। दो तीन बार करेंगे टच तो ये ऑन हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हैं ये ऑन हो गया। ऑन होने के बाद आप अपने Mobile Phone में इन्टरनेट भी चला सकते हैं, किसी को भी कॉल भी कर सकते हैं और अपने Mobile Phone को अपडेट भी कर सकते हैं और जो भी देखेगा वो चौंक जाएगा। यहाँ पे हम आपको अब यूट्यूब चला करके दिखाते हैं, ठीक है। यहाँ पे अभी आप देख सकते हैं मेरे Mobile Phone का ये सारा Video यहाँ पे दिखाई देने लगा, ठीक है। यदि Video को प्ले करना चाहते हैं तो यहाँ पे देख सकते हैं ये Video मेरा जो है कि प्ले हो गया, ठीक है, आप देख सकते हैं, ठीक है।
और यहाँ पे सर्च बार में आपको टाइप करना है प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना।
यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरे Mobile Phone का जो Video है ये प्ले होने लगा। दोस्तों इस तरीके से आप अपने Mobile Phone में किसी को भी कॉल भी कर सकते हैं। और यहाँ पे आपको दिखा देना चाहते हैं कि मेरे Mobile Phone का इस समय नेटवर्क जो है कि बंद है, कोई भी नेटवर्क नहीं है, ना तो डाटा ऑन है। अब यहाँ पे मेरे Mobile Phone में यूट्यूब चल रहा है, ठीक है। दोस्तों इस तरीके से इस सेटिंग के माध्यम से आप किसी को भी चौंका सकते हैं और मज़े ले सकते हैं। दोस्तों अगर इस Video से आपको कुछ भी सीखने को मिला तो Video को लाइक कर दें, Video को शेयर कर दें। चैनल पे पहली बार आए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो दोस्तों मिलते हैं कुछ इसी टाइप की Video के साथ। आपका दिन शुभ हो।